उम्मीद करता हूं दोस्तों आप सभी बिल्कुल ठीक होंगे। इस वीडियो में हम बात करेंगे मेजर लीग बेसबॉल के बारे में। ये जो मैच होने वाला है NEY vs MIT के दरमियान। दोस्तों इस वीडियो में हम आपके साथ डिटेल में इंफॉर्मेशन शेयर करेंगे, जैसे कि दोस्तों की प्लेयर्स की news, player status, batting average, top class grand league team का preview, top class captain vice captain options for head to head small league grand league और बहुत सारी इंफॉर्मेशन शेयर करेंगे। साथ ही साथ मेरे प्यारे दोस्तों इस मैच से जुड़ी कोई भी जानकारी और लाइन आपस निकलने के बाद final teams free of cost पाने के लिए दोस्तों आप हमसे हमारी telegram channel पर भी ज्वाइन हो सकते हो, जिसके लिंक आपको नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दोस्तों मिल जाएगी। टेलीग्राम पर आपको मिलेगा क्या मिलेगा दोस्तों, आपको दो ग्रैंड लीग टीम्स और साथ ही साथ एक final head to head team भी मिल जाएगा टेलीग्राम पे। तो दोस्तों चलिए अब हम सबसे पहले दोनों टीम्स की स्ट्रेंथ पर एक नज़र डालेंगे। दोस्तों अप्रैल में मेजर लीग बेसबॉल शुरू हुई थी और NEY ने दोस्तों अप्रैल से लेकर अब तक यानी पूरे मेजर लीग बेसबॉल सीजन में दोस्तों 79 मैचेस में कामयाबी हासिल की है। बट दोस्तों अगर इसके अपोजिट टीम की बात करेंगे MIT की, तो MIT ने पूरे मेजर लीग बेसबॉल सीजन में दोस्तों 63 मैच में कामयाबी हासिल की है। तो कुल मिला के अगर देखा जाए तो NEY की टीम दोस्तों यहाँ पर आपको स्ट्रांग टीम देखने को मिलेगी। अगर आप मेरे प्यारे दोस्तों small league head to head खेलना चाहते हो तो इस टीम के प्लेयर्स जो है उन पर आपको ज़्यादा भरोसा करना पड़ेगा। तो चलिए आगे बढ़ते हैं, बात करेंगे दोस्तों डिटेल में। आप दोस्तों इस वक्त देख रहे हो Dildar11 Prediction. प्यारे दोस्तों शुरुआत करेंगे पिचर सेक्शन से। पिचर सेक्शन में आपको दोस्तों बहुत सारे प्लेयर देखने को मिलेंगे, कुछ खेलेंगे नहीं, कुछ इंजर्ड है। दो ही प्लेयर दोस्तों यहाँ से आपको खेलते हुए नजर आ जाएंगे। जी कोहली को अगर आपने पिकअप किया है तो अभी दोस्तों आप इसको टीम से बाहर कर दीजिए, क्योंकि ये प्लेयर बिल्कुल खेलेगा नहीं। एल गिल दोस्तों बिल्कुल आपको खेलते हुए नजर आ जाएगा। अगर आप दोस्तों small league head to head खेलना चाहते हो तो इस प्लेयर को एज ए प्लेयर अपनी टीम में लेना पड़ेगा, बट इसको आप head to head small league में दोस्तों कैप्टन नहीं बना सकते। तो दोस्तों ये प्लेयर कैप्टनसी के लिए ग्रैंड लीग में ठीक रहेगा और small league head to head में दोस्तों इसको एज ए प्लेयर अपनी टीम में लेना पड़ेगा। दूसरा प्लेयर दोस्तों जे ग्रांट आपको खेलते हुए नजर आ जाएगा। सिर्फ दो पॉइंट दो परसेंट लोगों ने दोस्तों इसको अपनी टीम में पिकअप किया है। दोनों प्लेयर्स दोस्तों बहुत अच्छे प्लेयर्स हैं और सिर्फ ग्रैंड लीग में काम करने वाले हैं। इनको दोस्तों स्मॉल लीग हेड टू हेड में बिल्कुल ट्राई मत करना। कैचर सेक्शन की बात करेंगे, जी सेंचेज और आर जेफर्स दोस्तों इन दोनों प्लेयर्स के खेलने के चांसेस बहुत ज़्यादा है, इन्हीं के साथ दोस्तों आपको जाना चाहिए। अगर आप दोस्तों स्मॉल लीग हेड टू हेड खेलना चाहते हो तो आप पहले वाले के साथ ही जाना। अगर आपको क्रेडिट प्रॉब्लम हुई या कोई दूसरा रीज़न आया तो आप आर जेफर्स के साथ भी जा सकते हो, ये भी बहुत अच्छा प्लेयर है। दोनों प्लेयर्स दोस्तों आपको सिंगल रन भी, डबल रन भी, ट्रिपल रन भी और होम रन भी कंप्लीट करके दे सकता है। और साथ ही साथ आर जेफर्स की बात करेंगे दोस्तों इसने हाई स्कोर 56 50 प्लस किया था, 56 ड्रीम इलेवन पॉइंट्स, एक ही मैच में दो होम रन भी दोस्तों इसने स्कोर किए थे। बहुत ही अच्छा प्लेयर है, आप इसके साथ भी जा सकते हो। और जी सेंचेज को भी दोस्तों आप अपनी टीम में कैप्टन ट्राई कर सकते हो, but highly risky grand league team और हाईली रिस्की ग्रैंड लीग टीम में दोस्तों इसको भी ट्राई किया जा सकता है। नॉर्मल ग्रैंड लीग टीम्स के लिए कैप्टन दोस्तों आपको आउटफील्डर और इनफील्डर सेक्शन में मिल जाएंगे आसानी से। तो अब बात करेंगे दोस्तों यहाँ पर आउटफील्डर सेक्शन की। जी सेंटान कैप्टनसी के लिए बहुत अच्छा ऑप्शन है, 15 प्लस अप टू 20 इसकी बैटिंग एवरेज है। सिंगल रन डबल रन आपको आसानी दोस्तों ये कंप्लीट करके देगा और साथ ही साथ होम रन दोस्तों आपके आपको ये स्कोर करके दे सकता है। कुल मिला के दोस्तों ये आपको अच्छी खासी बैटिंग करके देगा, single run, double run, triple run, batted run, run score in, run batted run batted और साथ ही साथ दोस्तों स्टोलन बेस, बहुत अच्छा प्लेयर है। एरून जज की बात करेंगे, एरून जज भी दोस्तों आपको खेलते हुए नजर आ जाएगा। एरून जज ने तकरीबन दोस्तों अभी तक छः होम रन भी बिल्कुल दोस्तों ने अभी तक स्कोर किया है और ये भी दोस्तों कैप्टनसी के लिए NEY की तरफ से बेस्ट प्लेयर रहेगा। मैंने आपको पहले ही बता दिया कि NEY की टीम दोस्तों अच्छी टीम है। कैपलर की बात करेंगे, कैपलर ने दोस्तों अभी तक सिर्फ दो ही होम रन दोस्तों स्कोर किए हैं, बट अगर आप चाहो तो highly risky grand league team में इसको दोस्तों आप ट्राई कर सकते हो। कैपलर MIT की तरफ से एक बेस्ट प्लेयर है आउटफील्डर सेक्शन में, इस बात को भी दोस्तों आपको बोलना नहीं है, आ, ये अच्छा खासा ऑप्शन है, इस बात को याद रखना। बट दोस्तों अगर आप हाईली रिस्की खेलना चाहते हो या फिर ज़्यादा टीम्स के साथ खेलना चाहते हो तब इसके साथ जाना पड़ेगा। जी कैलो को दोस्तों बिल्कुल भी मिस मत करना, ये बहुत बहुत बेहतर प्लेयर है, इसकी रिसेंट परफॉर्मेंस बहुत अच्छी चल रही है। टेन प्लस ये दोस्तों आपको बिल्कुल स्कोर करके देगा, इसको गलती से भी मिस मत करना क्योंकि दोस्तों दस पॉइंट यहाँ से आपको मिल जाएंगे। और साथ ही साथ ये एक सस्ता क्रेडिट वाला ही प्लेयर है तकरीबन, इसने अभी तक दोस्तों दो होम रन भी किए हैं। इसके अलावा जितने भी नीचे प्लेयर्स हैं मेरे अंदाज से दोस्तों इनमें से कोई भी प्लेयर आपको खेलते हुए नजर नहीं आएगा। अगर खेलेगा भी कोई तो वो दोस्तों कैप्टनसी के काबिल बिल्कुल भी नहीं होगा। आउटफील्डर सेक्शन की बात करते हैं दोस्तों, जे पेल्केनो, डी ली मेहू, ए रेजो और एम सेनो, ये चारों ऑप्शन दोस्तों कैप्टनसी के काबिल है। चारों की बैटिंग एवरेज बहुत ही अच्छी है। अगर जे पेल्केनो की बात करेंगे, अभी तक दोस्तों इसने पांच होम रन कंप्लीट किए हैं, पांच होम रन स्कोर किए हैं और ये प्लेयर आपको सिंगल रन भी और डबल रन भी आसानी दोस्तों स्कोर करके दे सकता है। डी ली मेहू की बात करेंगे, अभी तक दो होम रन किए हैं। ए रेजो की बात करेंगे, अभी तक छः होम रन इसने स्कोर किए हैं। एम सैनो की बात करेंगे, अभी तक सात होम रन इसने स्कोर किए हैं। जे डैनियलसन की बात करेंगे, ये भी दोस्तों आपको स्कोर करके अच्छा दे सकता है। लास्ट दो तीन मैच की अगर आप परफॉर्मेंस देखोगे बहुत अच्छी है। सत्ताईस सत्ताईस दोस्तों इसने दो बार ड्रीम इलेवन पॉइंट्स का स्कोर किया है। आर ओडार दोस्तों इसकी रिसेंट परफॉर्मेंस थोड़ी सी डाउन है बट बहुत अच्छा है। अब बात करते हैं तो हेड टू हेड में कैप्टन कौन ठीक रहेगा दोस्तों। हेड टू हेड में यहाँ पर आ, क्योंकि हेड टू हेड एक हंड्रेड परसेंट रिस्की टीम होता है, क्योंकि हेड टू हेड में सिर्फ दो प्लेयर होते हैं। तो अब अगर मैं आपको गलती से कोई यहाँ पर गलत प्लेयर बता दूं कि ये हेड टू हेड में काम करेगा, फिर आपको हेड टू हेड में लॉस होगा तो आपको बहुत बुरा लगेगा। इसलिए आपको फाइनल हेड टू हेड टीम मेरी टेलीग्राम चैनल पर मिलेगा। टेलीग्राम की लिंक दोस्तों आपको नीचे वीडियो की डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। टेलीग्राम पर ही आपको।
मेरे प्यारे दोस्तों, डेमो टीम का प्रीव्यू रेडी है, लेकिन उससे पहले ये आ, मैं आपको बता दूं कि कॉपी बिल्कुल मत करना, क्योंकि फाइनल टीम्स आपको मिलेंगे। कॉपी बिल्कुल भी मत करना, क्योंकि अगर सभी एक ही टीम के साथ आप दोस्तों खेलोगे तो लॉस होगा। दोस्तों टीम का प्रीव्यू दिखाने से पहले मैं आप सभी से रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो दोस्तों प्लीज़ एंड प्लीज़ सब्सक्राइब का बटन दबा दे, साथ ही साथ बेल की घंटी जो आपको देखने को मिल रही है सब्सक्राइब करने के बाद दिखेगी, तो दोस्तों उसके बाद ऑल सेलेक्ट करना, ताकि जब भी हम कोई वीडियो अपलोड करें आपको उसकी नोटिफिकेशन तुरंत मिलती रहे। प्यारे दोस्तों, मुझे बहुत बहुत उम्मीद है कि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब किया होगा। तो चलिए टीम का प्रीव्यू आपको दिखाना चाहेंगे, इसी बात का आपको इसी वक्त का दोस्तों आपको इंतजार था। अब आप कहोगे कि आपने तीनों के तीनों आउटफील्डर NEY के लिए, क्योंकि इनके बेस्ट है इसलिए मैंने इनको पिकअप किया, और MIT के दोस्तों यहाँ पर इनफील्डर्स बेस्ट है, मैंने इसलिए इनको पिकअप किया। पिचर दोस्तों आप चाहो तो चेंज कर सकते हो, और आर जेफर्स की बात करेंगे, ये बेस्ट प्लेयर है इसलिए मैंने इसको पिकअप किया। कैप्टन दोस्तों अगर ऑप्शंस की बात करेंगे आप जे ग्रांट को जा सकती हो, हाईली रिस्की की बात करेंगे तो इस प्लेयर को ले सकते हो, और इसलिए दोस्तों फिलहाल इस पर मैं क्रॉस रखूंगा क्योंकि हाईली रिस्की में काम करेगा। इसके अलावा एरून जज कैप्टनसी के लिए, जी सेंटान कैप्टनसी के लिए ठीक रहेगा, एम सैनो कैप्टनसी के लिए ठीक रहेगा, और जे पेलकेनो दोस्तों कैप्टनसी के लिए ठीक रहेगा। फिलहाल ये चारों ऑप्शंस ठीक है, आप चाहो तो पिचर के साथ जा सकते हो। तो दोस्तों फिलहाल आप मुझे यहाँ से दीजिए इजाज़त, मिलेंगे टेलीग्राम पे, जब तक के लिए bye bye, best of luck.